नमस्कार मैं डॉक्टर वेपिन मंसाल वास्तु कुंसल्टेंट आज फिर मैं अपने यूटूब के कमेंट वर्क्स में आई वे मैसिज का रिप्लाइग देना चाहूंगा मेरे पास मैसिज आया है दर्शन जी का इनों ने लिखा है sir thanks for detailed explanation I understand from your video that southwest corner house needed to be 90 degree my doubt is can house compound be still be cross देखें मैं आपको बताना चाहूंगा दर्शन जी आपने जो question मेरे से किया है उसमें ये है कि आप जो अपनी building बना रहे हैं आपका plot southwest corner का है और उसमें जो building मिना रहे हैं वो आप 90 degree building बना सकते हैं लेकिन जो आपकी compound wall है उसको भी आपको 90 degree करना चाहिए जो आपका open area है जो extended area है वो extended area आपका बहर के area में count हो जाए है सडक की और हो जाता है उसमें आप अपनी parking के लिए भी इस्तमाल कर सकते हैं क्योंकि जब आप वो जगह छोड़ेंगे तो उससे आपको कोई भी negative effect नहीं मिलेगा यदि आप अपनी compound wall को 90 angle नहीं कर सकते हैं साउथवेस्ट को 90 अंगल नहीं कर सकते हैं बनी बिल्डिंग को 90 अंगल बना सकते हैं तो उसके लिए आपको साउथवेस्ट के लिए और भी बहुत सारी remedies करनी होगी उसके मेरे से सला ले सकते हैं किसे और वासंथवेस्ट नहीं से सला ले सकते हैं ता कि आपको बहुत अच्छी result मिल सका मैं फिर्भी कहने चाहँँगा आप अपनी घर बनाने जा रहे हैं तो कोशिश करें कि आप अपने को 90 अंगल जरूर करें ऐसा करने से से घर के इंदर स्टेबिक्टी भी आती है परिवार में आप से संबंद भी अच्छे होते हैं और आप एक अच्छे लेवल पर भी ग्रॉथ जिरूद करेंगे साँच्छा और आपको नेंगाएं के अगल होना चाहिए मजबूत होना चाहिए वहाँ पर कोई व्यवास्त दोष नहीं होना चाहिए मेरे द्वारा इस वीढियो में दे की जानकार आपको लगता है सही है और आप जरूर से ज़्यादा पैसाने तो आप अपने यह पर चोटे चोटे उपाई करके अच्छे रहे जल्ट प्राप्त कर सकते हैं आपको लगता है कि मेरी वीडियो सही है तो आप मेरी इस वीडियो को अपने सर्कल में फेस्बूक ग्रूप, इंस्टाग्राम, वाट्सप ग्रूप पर ज्यादा से ज्यादा शेयर करें आप मेरी आने वाली नई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरू करें इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विशे पर चल्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार झाल